Hello friends, welcome to my YouTube channel study with Priya. आज हम सॉल्व करेंगे अपना CTET का 2023 का question paper. देखिए, सात जुलाई को इसकी एग्ज़ाम डेट आई है कि CTET का एग्ज़ाम होगा सात जुलाई को, ठीक है। और साथ ही और अभी एक और न्यूज़ है कि पेपर की एग्ज़ाम फॉर्म फिल करने की डेट बढ़ा दी गई है। CTET का फॉर्म अब आप पाँच अप्रैल तक भर सकेंगे, ठीक है। जिन स्टूडेंट ने नहीं भरा है और वो भरना चाहते हैं तो प्लीज़ आप अभी भी अप्लाई कर सकते हैं। इससे पहले दो अप्रैल लास्ट डेट दी गई थी, लेकिन अभी इसको बढ़ा करके पाँच अप्रैल कर दिया है। कोई टेक्निकल इशू है और उस पर कोई एक नंबर भी शो कर रहा है जिस पर आप कॉल कर सकते हैं अगर आपका फॉर्म फिलअप नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो चलिए आज और इससे पहले ये शुरू करना है कि child development, इसमें जो थर्टी क्वेश्चन आते हैं, कितने प्रश्न आते हैं? थर्टी क्वेश्चन आते हैं, इनको हम सॉल्व करेंगे। ये previous year के क्वेश्चन है। किसी भी परीक्षा को देने से पहले हमें previous year के question paper देखना पड़ता है। उसी तरीके से उसी श्रृंखला में हम क्या करेंगे कि पूरा complete paper one, paper second, इसमें के सभी मतलब जितने ईयर जितने question paper मुझे अवेलेबल होंगे उनको मैं ज़रूर आपको सॉल्व करा दूँगी, ठीक है। फिर उसके बाद आप अपनी प्रिपरेशन शुरू कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। हमारे इसमें देखते हैं, ये देखिए, ये है 2023 का सेट वन है, ठीक है, सेट वन है। अब इसमें का हम प्रश्न उत्तर देखेंगे child development में कैसे क्वेश्चन आते हैं। इसमें शुरू करते हैं हमारा पहला प्रश्न डिस्ग्राफिया। इसमें देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, बताना है कौन सा सही होगा इसमें। इसका हमारा आंसर है एक तंत्रिकीय विकार है जिसकी विशेषता अक्षरों और आकारों को बनाने में कठिनाई है। ऑप्शन थ्री इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सेकेंड क्वेश्चन, प्रतिभावान बच्चों को शिक्षित करने का उपागम जो उन्हें असामान्य रूप से तीव्र गति से पाठचर्या के माध्यम से आगे बढ़ाता है क्या कहलाता है? इसका आंसर अगर आपको आता है तो अच्छा है, लेकिन इसका आंसर क्या है? त्वरण है, गतिवर्धन। ऑप्शन इसका तीसरा सही है। आप इसमें आप अगर आप पहले से ही CTET का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आप अपने आंसर टिक कर सकते हैं, आप देख सकते हैं कि आपने कितने आंसर सही किए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षक जो समावेशी कक्षाओं की दिशा में काम कर रहे हैं उन्हें चाहिए कि वे क्या करें? इसमें चार ऑप्शन है, आपको बताना है। इसमें हमारा आंसर होगा सेकंड, विविध दृष्टिकोणों को शामिल, सॉरी इसमें सेकंड है। इसमें इस तरीके से देखिए चार ऑप्शन दिए हुए हैं, पहला, दूसरा और तीसरा, ये तीनों ही सही है। पाठचर्या में अनुकूलन करें, विविध दृष्टिकोणों को शामिल करें, अपने स्वयं के अंतर्निहित पूर्वाग्रहों की जांच करें। और जबकि ये चौथा हमारा ये ऑप्शन में नहीं आएगा, विविधता को एक बाधा के रूप में देखें, इसलिए यह गलत है। देखिए निगेटिव CTET वाले एक चीज़ करते हैं कि निगेटिव पॉइंट्स जो रहते हैं एक ऑप्शन में देखिए इसमें फोर दिया है, इसमें भी फोर दिया है, इसमें भी फोर दिया है। आप देख सकते हैं अगर जो स्टूडेंट ये देख लेगा कि ये ऑप्शन नहीं होना चाहिए, एक की वर्ड होता है CTET के पैटर्न में हमेशा देखिएगा ठीक है, तो इस प्रकार से जिसने ये फोर्थ ऑप्शन देख लेगा वो फिर इसको नहीं करेगा, इसको नहीं, और हमेशा सेकंड वाला ही टिक करके आएगा। ठीक है, नेक्स्ट है शैशवावस्था में समाजीकरण की, इसमें कुछ खाली स्थान में भरना है, संस्थाएँ प्रमुख रूप से महत्वपूर्ण है, जबकि प्रारंभिक बाल्यावस्था में समाजीकरण की डैश संस्थाएँ भी महत्वपूर्ण हो जाती हैं। चौथे का हमारा ऑप्शन है दूसरा, इसमें होगा प्राथमिक और इसमें क्या होगा माध्यमिक। शैशवावस्था में समाजीकरण की प्राथमिक संस्थाएँ प्रथम प्रमुख रूप से महत्वपूर्ण हैं, जबकि प्रारंभिक बाल्यावस्था में समाजीकरण की माध्यमिक संस्थाएँ भी महत्वपूर्ण हो जाती हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है five number question, Lev Vygotsky के अनुसार इसमें से कौन सा ऑप्शन हमारा सही है? आप पढ़ लीजिए। इसमें हमारा आंसर सही होगा फोर, भाषा विकास संज्ञानात्मक विकास को सुगम बनाता है, इसका फोर्थ ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक तर्क के किस स्तर पर बच्चे आमतौर पर मानते हैं कि लोगों को समाज की अपेक्षाओं पर खरा उतरना चाहिए और अच्छे तरीकों से व्यवहार करना चाहिए? सिक्स में हमारे ये चार ऑप्शन हैं, इसमें से बताइए। इसमें हमारा ऑप्शन होगा सिक्स का हो जाएगा थ्री सही है, पारंपरिक स्तर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है सातवां नंबर, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए। अभिकथन और कारण इसमें रहता है, ठीक है, समझिए। शिक्षकों और साथियों जैसे अधिक जानकार अन्य लोगों के साथ बातचीत शिक्षार्थियों को उनकी समझ और कौशल विकसित करने में मदद करने के लिए आवश्यक समर्थन और मार्गदर्शन प्रदान करती है। इसका कारण क्या है? सामाजिक संपर्क सीखने और विकास का एक प्रमुख घटक है। देखिए इसमें अभी होता क्या है, अभिकथन हम पढ़ते हैं, लास्ट में यहाँ पर क्योंकि जोड़िए, और क्योंकि के बाद अगर ये हमारा सही फिट बैठ रहा है उसमें तो समझिए कि सही है। ठीक है, तो सेवेंथ का हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा सही? सातवें का हमारा दूसरा सही हो जाएगा। ए और आर दोनों सही हैं, परंतु आर ए की सही व्याख्या किन सॉरी आर ए की सही व्याख्या है। इसमें हमारा सेकंड सही है, आर ए दोनों सही तथा आर ए की सही व्याख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आठवां नंबर क्वेश्चन, अधिगम के लिए आकलन का मुख्य लक्ष्य क्या है? एट का हमारा आंसर क्या होगा? इसमें तीसरा सही है, विद्यार्थियों को प्रति प्रतिपुष्टि प्रदान करना जिसका उपयोग उनके अधिगम में सुधार के लिए किया जा सकता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है नाइन नंबर, किस आयु में बच्चे शब्दों में के खेल में शामिल हो सकते हैं और ऐसे चुटकुलों और पहेलियों को पसंद कर सकते हैं जिनमें शब्दों का खेल शामिल हो? नाइन का हमारा आंसर क्या होगा? देखिए जिनको आंसर पढ़ने, ऑप्शन पढ़ने में समय लगता है तो फिर वो पॉज कर दें और फिर उसके बाद अपना आंसर देखें। ठीक है, इसका आंसर फोर होगा, सात वर्ष। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कैरल गिलिन, गिलिगन ने कोहल्सबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत की आलोचना की है और किस रूप में की है? तो देखिए दसवें का हमारा आंसर हो जाएगा नारीवादी दृष्टिकोण से इन्होंने इस सिद्धांत की आलोचना की है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है इलेवन नंबर, जीन पियाजे के अनुसार पूर्व संक्रियात्मक चिंतन की मुख्य विशेषताओं में से एक डैश है जो कि किसी स्थिति के एक पहलू पर ध्यान केंद्रित करने और दूसरे की उपेक्षा करने की प्रवृत्ति को संदर्भित संदर्भित करता है। इलेवन का हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, केंद्रीयन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन ट्वेल्व नंबर, प्रारंभिक बाल्य अवस्था में खाली स्थान और सोच, इसमें देखिए खाली स्थान में भरना है, जबकि मध्य बाल्यावस्था में वृद्धि और डैश और सोच डैश है, तो इसमें क्या होगा? ट्वेल्व में हमारा ऑप्शन हो जाएगा दूसरा, प्रारंभिक बाल्यावस्था में वृद्धि स्थिर है और सोच कुछ हद तक आत्मकेंद्रित है, जबकि मध्य बाल्यावस्था में वृद्धि धीमी और सोच तार्किक है। ट्वेल्व का हमारा आंसर टू है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा स्थूल गतिक कौशल है? तेरहवें का हमारा आंसर होगा तैरना, ये स्थूल गतिक कौशल है। नेक्स्ट है, भौतिक वृद्धि और विकास, विकास के डैश और डैश सिद्धांतों का पालन करते हैं। चौदह का हमारा ऑप्शन टू सही होगा, भौतिक वृद्धि का और विकास, विकास के शीर्षगामी और समीपस्थ सिद्धांतों का पालन करते हैं। नेक्स्ट है हमारा फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, हार्वर्ड गार्डनर के अनुसार एक दार्शनिक के पास डैश प्रकार की बुद्धि और मूर्तिकार के पास एक डैश प्रकार की बुद्धि की मात्रा अधिक होती है। फिफ्टीन का हमारा ऑप्शन थ्री सही हो जाएगा, अंतःव्यक्तिक और दिक् स्थानक इनमें आएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन सिक्सटीन नंबर, अनुभवात्मक अधिगम किस पर बल देता है? बच्चों के अधिगम पर, शिक्षण के नियंत्रण पर, सीखने में पुनर्बलन की भूमिका निभाने पर, आलोचनात्मक प्रतिबिंबन के महत्व पर, एक प्रक्रिया के बजाय अधिगम को एक उत्पाद के रूप में देखने पर। सिक्सटीन का हमारा ऑप्शन थ्री सही हो जाएगा, आलोचनात्मक प्रतिबिंबन के महत्व पर। देखिए फ्रेंड्स, ये जो चार ऑप्शन इसमें दिए हुए हैं ना, इनको पढ़ने में समय लग जाता है, इसलिए मैं क्या करती हूँ कि मैं डायरेक्ट आंसर टिक करा देती हूँ। अगर आपको ऑप्शन पढ़ने में लगता है कि कंफर्टेबल है, आप वीडियो देख सकते हैं लंबा, तो मैं फिर आपको पूरे ऑप्शन पढ़ के बताऊँगी चारों, लेकिन आपको कमेंट में बताना पड़ेगा कि क्या मुझे ऑप्शन पढ़ना चाहिए कि आप स्वयं उसको देख लेंगे, ठीक है। तो सिर्फ मैं आंसर ही आपको टिक करूँ, ठीक है। सेवनटीन नंबर का हमारा क्वेश्चन है, बच्चों के समस्या समाधान कौशल को बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावी तरीका है? सेवनटीन का हो जाएगा ऑप्शन फोर, उन्हें मन बुद्धि मंथन करने और सहज अनुमान लगाने के अवसर देना। नेक्स्ट है एटीन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन करना है। इसमें अभिकथन है, शिक्षकों को सार्थक वातावरण बनाना चाहिए जिसमें सभी बच्चों की सक्रिय भागीदारी और संलग्नता हो। कारण क्या है? सभी बच्चे आंतरिक रूप से सीखने के लिए प्रेरित होते हैं और सीखने में सक्षम होते हैं। ये हमारा है एटीन नंबर का क्वेश्चन। एटीन का हो गया हमारा आंसर सेकेंड। ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया अधिगम, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया अधिगम के दौरान योगदान नहीं देती? इसमें आपको बताना है। नाइनटीन का हो जाएगा हमारा ऑप्शन फोर, गैर प्रासंगिकीकरण, ये हमारे अधिगम के दौरान योगदान नहीं देती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ऐसे प्रश्न का उदाहरण है जिनमें विद्यार्थी अपनी सोच पर विचार करने की आवश्यकता होती है? ट्वेंटी का हमारा ऑप्शन फोर है, कक्षा की शुरुआत से क्रियाओं के उपयोग के बारे में आपकी समझ कैसे बदलती है? नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है ट्वेंटी वन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा विफलता के लिए आंतरिक आरोपण का एक उदाहरण है? ट्वेंटी वन का हो जाएगा ऑप्शन टू, मैं फेल, मैं परीक्षा में फेल हो गया क्योंकि मैंने पर्याप्त पढ़ाई नहीं की, आंतरिक आरोपण का एक उदाहरण है, ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी टू नंबर, निम्नलिखित में से को पढ़ना है, कथन और अभिकथन है ट्वेंटी टू नंबर। इसमें देखिए हमारा प्रश्न क्या है, अभिकथन है, बहुत कम उम्र में दुनिया भर में अधिकांश सुसंस्कृतियों में लड़कियाँ गुड़िया को खिलाने, खिलौने के रूप में चुनती हैं, जबकि लड़के कारों के साथ खेलना पसंद करते हैं। इसका कारण क्या है? बच्चे किसी विशेष संस्कृति की अपेक्षा के आधार पर एक लड़के या लड़की के लिए क्या उपयुक्त माना जाता है, इसके बारे में जानकारी व्यवस्थित करते हैं और उसके अनुसार व्यवहार करते हैं। ट्वेंटी टू का हो जाएगा हमारा आंसर सेकेंड, ए और बी आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री नंबर, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार डैश बच्चों के संकल्पनात्मक योग्यताओं के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन हमारा टू सही है, सहकर्मी सहयोग। ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन हो गया टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर नंबर, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार अधिकांश आंतरिक वाक, अब इसमें बताना है कौन सा सही होगा। इसमें हमारा है फोर नंबर ऑप्शन, बच्चों के लिए अपनी सोच को नियंत्रित करने का एक तरीका है आंतरिक वाक। नेक्स्ट क्वेश्चन पच्चीस नंबर, जब चार वर्ष की अपर्णा कहती है कि एक बटन जिंदा है क्योंकि उसकी शर्ट को एक साथ बांधने में मदद करता है, जीन पियाजे के अनुसार उसकी सोच की विशेषता है क्या है? ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन हमारा टू, जीवनवादी चिंतन, जीववादी चिंतन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स नंबर, निम्नलिखित में से स्वलीनता वाले विद्यार्थियों की विशिष्ट विशेषता कौन सी है? ट्वेंटी सिक्स का है हमारा ऑप्शन थ्री, बार बार दोहराव और आवर्ती व्यवहार, थ्री ऑप्शन इसका सही होगा। ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों को पढ़ना है और विकल्प का चयन करना है, कथन और अभिकथन जो भी हैं। अभिकथन है, शिक्षार्थियों के बीच समालोचनात्मक चिंतन को सुगम बनाने के लिए शिक्षकों को उन्हें विधि, परिस्थितियों और विभिन्न दृष्टिकोणों से अवगत कराना चाहिए। इसका कारण क्या है? जब विद्यार्थी विभिन्न मतभेदों के बीच बातचीत में संलग्न होते हैं तो वे समालोचनात्मक और रचनात्मक रूप से सोचने की अपनी क्षमताओं को सीखते और समृद्ध करते हैं। इसका आंसर होना चाहिए, होना है टू नंबर, ए और आर दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी एट नंबर, निम्नलिखित में से कौन से, निम्नलिखित में से अधिगम का प्राथमिक लक्ष्य कौन सा होना चाहिए? ट्वेंटी एट का हमारा ऑप्शन है फोर, समालोचनात्मक चिंतन का विकास हमारा प्राथमिक लक्ष्य होना चाहिए। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन, बच्चों, बच्चे सबसे प्रभावी ढंग से तब सीखते हैं जब कोई अवधारणा, इसका आंसर है फोर, तर्क संगत से अनुभवजन्य की ओर बढ़ती है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है हमारा, विद्यार्थियों को सीखने की शैलियों में विविधता, इसका आंसर होगा थर्टी का, को महत्व दिया जाना चाहिए और मानव विविधता के प्रतिबिंब के रूप में देखना चाहिए। फ्रेंड्स, ये है हमारा child development का CTET 2023 पेपर वन का आंसर। ये पेपर में आया था, ऐसे ऐसे प्रश्न थे। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि CTET में जो प्रश्न आते हैं वे किस प्रकार के आते हैं। इसमें कथन, अभिकथन इस प्रकार के प्रश्न आते हैं। वन लाइनर वाले बहुत ही वैसे कम रहते हैं। इसमें आपको अपने पढ़ने की स्पीड भी बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनका पेपर बीच में ही, मतलब पूरा पेपर वो कंप्लीट नहीं पढ़ पाते हैं, पढ़ भी नहीं पाते हैं उसको सॉल्व करने में। इसलिए जैसे जैसे आप सॉल्व करते जाएंगे और अपना मार्क ओ एम आर में बनाते जाएंगे, ठीक है, क्योंकि पेपर छूटने के चांसेस इसमें ज़्यादा रहती है, ठीक है। और जो बच्चे पहली बार दे रहे हैं उन्हें अंदाज़ा नहीं रहता है कि पेपर इसका बहुत लेंदी रहता है। इसको वो समझते सम, प्रश्नों का अर्थ समझते समझते ही बहुत समय चला जाता है, ठीक है। देखिए, हम लोगों ने सिर्फ तीस क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, अभी चौदह पंद्रह मिनट लगे हैं, क्योंकि आंसर पता है इसलिए जल्दी हो गया, लेकिन अगर नहीं पता रहता तो इसमें बहुत समय लगता है, ठीक है। तो अपने पढ़ने की स्पीड भी आप बढ़ा लीजिए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो और ऐसे ही वीडियो आप चाहते हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।